बीती रात पिथोरा गढ़ के लोगों पर बहुत भारी गुजरी एक तरफ मुसलाधार बारिश हो रही थी तो दूसरी तरफ बादल फटने से कहर बरपा देर रात पिथोरा गढ़ के बसब गढ़ और चिम्टिया इलाके में बादल फटने से तीन चार घरों पर बादल कहर बनका टूटा घर पर मलबा गिरने से दो लोगों की मौत की खबर आई जबकि कई लोग घायल हो गये इतना ही नहीं मलबे का सैलाब राजमार्ग तक पहुच गया जिसकी चपेट में 12 से ज्यादा गाडिया आ गई बद्रिनाथ हाईवे पर पीपल कोटी, पागल नाला, गोविंद घाट और लाम बंगड में मलबा आने की वजह से रुका हुआ है सैक्रो यात्री बद्रिनाथ हाईवे पर परिशान है सिर्फ पिथोरागड में ही नहीं, आस्मानी आफ़त चमोली में भी आए थराली के गौालदम और गुड़म गाउं में बादल फटा जहां एक घर और गौशाला इसकी चपेट में आ गए बादल फटने की सूचना मिलने पर SDRF की टीम मौके पर पहुची और लोगों को सुरक्षित निकालने की कोशिश की गई आनाइन टीवी के लिए पिथोरागड से प्रतीक पाथक की रेपोर्ट